हेलो दोस्तो मैं हूँ रिश्व चार्जर आज के इस वीडियो में हम देखने वाले अन्बॉक्सिंग अप्धा मी बॉक्स 4K एंड उसके बाद मैं अपना एक्स्पीरियंस भी शेयर करूंगा तो वीडियो को पूरा देखिए अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना चैनल प तो दोस्तो यह है अच्छली मी 4K बॉक्स एंड यह है पाकेजिंग इंसाइड आपको बिल भी मिलता है अच्छली इधर और एक टेप लगाया हुआ है तो इसको भी निकाल लेते है और आइटिंग वी कन जस्लाइट अफ तो श्लाइट कर लेते है तो इस इस दो मी बॉक्स 4K दोस्तों क्रोम कास्ट बिल्ट इन 4K का सपोर्ट है गूगल असिस्टेंट आता है शामी जो कंपनी का नाम है मी बॉक्स 4K 4K Ultra HD स्ट्रीमिंग प्लेयर तो बहुत सारे मतलब जो भी Android का अप्स है सभी का सपोर्ट है कुछ इधर लिखा है जैसे आप देख सकते हैं पावड बें Android TV and few of the apps mentioned है इस तरफ three step setup connect me box to TV connect to internet start streaming and seal है दोस्तों very important seal और हमेशा देख लएजिए की seal लगा है की नहीं तो it's sealed that's a good thing फिर Android TV देखिए आप लिखा है देख सकते हैं फिर और कुछ लिखा है DTS 2.0 प्लस Digital Out HDR 10 Google Assistant 64-bit Quad-Core CPU Cortex-A53 based processor Chromecast built-in ठीक है दोस्तों इस तरफ what's included me box Bluetooth wise remote HDMI cable power adapter ठीक चलिए फिर तो खोलते हैं देखते हैं अंदर कैसा है तो this I think तो since मुझे लगता है यह sideways है दोस्तों तो I think so it opens sideways क्यूंकि seal भी side में लगाया है तो carefully इसको निकालते हैं okay cut ठीक है cut हो गया इसके बाद हम carefully ऐसे करके yes very nicely package तो easily खुल जाता है ज्यादा मतलब इदर उदर करने की जरुवरत नहीं है one seal and it opens up इदर है हमारा me box 4k इसको side में रखते है इदर फिर check out करते और क्या है इसमें तो there's a manual आप देख सकते है me box 4k 4k Ultra HD streaming player so this is the manual installation guide तो nicely सब कुछ लिखा है पीछे क्या है okay पीछे बस इतना ही है चीक है अगर आप interested है दोस्तों इसको खरीदने में तो link में description and comment में छोड़ दूंगा ता कि आप directly click click करके खरीच सकते है फिर इसको flip करते है तो और भी सब accessories मिल जाता है तो पहले आपको remote दिखा देता हूं so here's the remote ठीक है तो remote आप देख सकते है remote में batteries नहीं आता है तो हमको separately battery खरीब के लगाना पड़ता है दोस्तों so this is without the battery खोल के देख लेते हैं एक बार okay so let's remove the remote आराम से क्योंकि गिरना जाए remote तो निकल गया है आपको एक close-up look दिखा देता हूं remote का so this is how the remote looks and battery नहीं है दोस्तों so batteries हमको खरीद के लगाना पड़ेगा so that I'll do shop में जाके लगाएंगे अभी खरीट के आएंगे उसके बाद यह है हमारा adapter देख सकते हैं so ratings भी आपको दिखा देता हूं मैं pause करके आप देख सकते हैं उसके बाद this is the adapter so this is how the pin is so pin हम देख लिया नहीं देख लिया उसके बाद और एक cable आता है so this is the HDMI cable for connection with protectors पी आते दोस्तों nice thing तो निकाल लेते हैं इसको okay निकाल लिया और कुछ है कि नहीं बस इतना ही है तो this is the cable ठीक है and these are the protectors तो protector को हम निकाल लेते हैं see ठीक है the nice thing कि यह अगर आपको store करना है कहीं travel करना है तो protection मिलेगा तो इस तरफ HDMI cable तो यही था दोस्तो सब कुछ in the box and आपको device भी दिखा देता हो main thing so very very compact है दोस्तों actually picture में और थोड़ा ज्यादा बड़ा लग रहा था बड़ा लग रहा था very nice design भी अच्छा है and modern लगता है तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा वो था unboxing उसके बाद मतलब वो video में almost 2 दिन पहले बनाया था उसके बाद मैं इसको मतलब इस device को अपना primary device के जैसे use कर रहा था streaming के लिए and initial impressions I am really happy with the product अभी मैं full HD TV use करता हूं non smart तो 4K का तो support नहीं है full HD तक चल रहा था YouTube में 4K का support है which is nice but normally interface 1080p में ही चल रहा था तो अगर आप prime देखे तो full HD max चलेगा 4K नहीं चलेगा that is one thing but overall smooth चल रहा था दोस्तो setup भी easy था and one of the thing that impressed me था कि जो remote है उसका power button से आप TV on off कर पा रहे थे मैंने me tv stick भी use किया है बट उसमें for some reason control नहीं हो रहा था वेरास इसमें HDMI CC on करने के बाद definitely काम कर रहा था थोड़ा सा delay होता है दोस्तो तो on करने से 5 seconds लगता है फिर on होता है बट on होता है और off करेंगे तो 5 seconds लगता है फिर TV पहले me box off होते है उसके बाद TV off होता है बट काम कर रहा है which is a nice thing smooth interface कहीं भी lag नहीं मिला wifi भी कोई भी issues नहीं था dual band wifi support करता है तो that is also good game भी एक दो खेला तो थोड़ा सा मुश्किल हो रहा था remote से खेलने में बट smoothly काम कर रहा था बहुत सारे जो important games है वो तो gamepad required दिखा रहे थे तो अभी तो मेरे पास gamepad नहीं है but in future मैं plan कर रहा हूं एक gamepad खरीदना already मतलब research शुरू हो गया है तो on my wish list एक gamepad है वो description में आपको मिल जाएगा कुन सा वाला gamepad है comment section में आड़ कर दूँगा तो आप बताए विल डाट भी गुड ऑप्शन कि अगर आप कोई gamepad यूज कर रहे है मी box 4 के साथ तो recommendation जरूर देना comment section में अभी के लिए तो एक finalize हुआ है देखेंगे थोड़ा सा safe कर रहा हुआ उसके बाद खरी दूँगा बट overall एकदम मतलब मैं सोच रहा था थोड़ा जादा बड़ा होगा बट एकदम compact है दोस्तों एक चीज है कि जो adapter है वो उतना बड़ा नहीं है तो एक चीज आपको pass रखना पड़ेगा जो power plug करेंगे नहीं तो थोड एकदम end to end रखना पड़ा क्योंकि एकदम टाइट से बैट रहा था so that is one thing थोड़ा बड़ा दे तो बेटर रहता इवन HDMI cable और थोड़ा लंबा देते तो बेटर होता मेरे को खुद का HDMI cable यूस करना पड़ा क्योंकि यह मेरा जो setup है वो बहुत जादा ही लंबा चाहिए तो उसके वज़े से separate करीजना पड़ा but for most people I think यह problem नहीं होगा आपके लिए किंकि आप पास ही रखेंगे नहीं तो थोड़ा साइजस्टमेंट करना पड़ा पड़ेगा but overall super no problems yet to 4k option one of the best selling android tv boxes है दोस्तों value for money 4k support करता है and overall I've been happy with the product overall अभी तक दो दिन जो भी उस किया nice product अगर आप भी interested है तो अभी तक कोई भी complaints नहीं है तो आप definitely खरीच सकते है link आपको description comment section मिल जाएगा पीछे जो box है उसका USB port भी है तो आप pen drive लगा के भी कुछ देख सकते है अगर कोई movies है तो that is also good thing overall nice product अगर आपको ये वीडियो इंपरमेटी लगा तो एक लाइक ज़रूर करते दोस्तों चैनल पर नहीं है तो subscribe और के bell icon पर दबा दीजिए मुझे instagram पर follow कीजिए अज के लिए इतने था दोस्तों फिर से अगले वीडियो मिलेंगे तब तक के लिए bye bye and stay safe and जैसे कि मैं बोला अगर आप interested है तो link आपको description comment section में मिल जाएगा अगर आप वो link क्लिक करके ख ना सक्यर चली बाई